बिस्मिल्लाइम्हाइन रहीम एक्सराइट 1.3 क्वेशन नम्बर 9 और 10 एक जैसे तो इसलिए हम 9 करेंगे और 10 को स्केप करेंगे तो यह करते हैं यह क्वेशन इस एक्स प्लस 40 माइनस एक अंडर दरूट अंडर दरूट एक्स प्लस 21 इस एको टो एक्स प्लस 5 सबसे पहले क्या करेंगे टेकिंग स्क्वेरिंग बोट साइट ठीकिए अंडर दरूट 6 एक्स प्लस 40 माइनस एक्स प्लस 21 अंडर दरूट इसका भी स्क्वेर लेंगे इस एकोल टो अंडर दरूट एक्स प्लस 5 इसका भी स्क्वेर लेंगे तो यह और यह दोनों कर जाएंगे और आप इसको देखें तो यह हमारे पास फार्मूला बन जाता है A minus B whole square का तो इसको solve करते हैं A minus B whole square is equal to A square plus A square minus A minus B whole square is equal to A square plus B square minus 2AB तो यह A हो और यह B है A square 6X plus 40 under the root A square minus A square plus B square X plus 21 minus 2 into A हमारे प्यास क्या है 6X plus 40 and B हमारे पास है X plus 21 is equal to X plus 5 ठीक हो गया So यह under the root और यह two और यह और नरू कर जाएगा यह दोनों कर जाएगे तो यह हमारे पास रहे जाएगे 6X plus 40 plus X plus 21 minus 2 और यह दोनों एकटा हम bracket में लिकिंगे multiply करेंगे ठीक है ठीक है So 6X plus 40 है और दूसरा क्या है X plus 21 है ठीक है और is equal to X plus 5 अपनी जेगा ठीक है क्या करेंगे 6X plus 14 plus X plus 21 minus 2 इसको simple ही दरीके से multiply करेंगे ठीक है 6 multiply by X से हो गया 6X plus 6 multiply by 21 So इसको calculator आप बेशे का इसको इसको समाल कर सकते है 126 X X X or plus 40 X or plus 40 multiply by 21 So if 40 multiply by 21 8 40 or is equal to X plus 5 ठीक है X plus 5 अब क्या करेंगे इसको मजीद सब्सकर करते है 6X plus 40 इसको rearrange करेंगे सो इन इन दोनों को करेंगे तो प्लस इंटू प्लस प्लस आता है तो यह 7X हो जाएगा 7X हो जाएगा और इस तरह प्लस 40 और प्लस 21 से हमारे पास आएगा प्लस 40 प्लस 21 प्लस 61 आएगा 61 और माइनस यह प्लस आचा जी 7X प्लस 61 और यह माइनस 2 अपनी जगा पर होगा अंडर दरूट अब इसको करेंगे ठीक है यह हमारे पास यह अपनी जगा पर हम लिख लेंगे यह इसको कर लेते हैं 6X और प्लस 6X और प्लस आएगा 140X हो गया तो यह इसके साथ हो गया 126X हो गया तो हमारे पास सवाल में कही ना कही गलती है कही पर गलती हम ने की है यह 6X 6X स्क्वेर है ठीक है मैंने कहा क्या पर क्योंकि 6X मुट्प्लाइब य एक्स करेंगे तो यह 6X स्क्वेर है यह ठीक है अब इसको हम कर लेते हैं 6X स्क्वेर प्लस 126X प्लस 40X प्लस 840 इस एक्स प्लस 5 ठीक है अब इसको इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो 7X यह हो जाएगा प्लस 61 और यह माइनस हो जाएगा और प्लस प्लस 61 प्लस प्लस 61 माइनस 5 से हमारे आ जाएगा प्लस 56 आ जाएगा इन दोनों को करेंगे प्लस 56 आ जाएगा इस एकुल टू अब इसके साथ हम क्या करेंगे 6X स्क्वेर प्लस 126 तो इन दोनों को कर लेंगे प्लस 126 और प्लस 40 से हमारे पास आता है प्लस 126 प्लस 40 166 हमारे पास इस से आता है इन दोनों को प्लस करेंगे इस एकुल टू अंडर दे रूट 6X स्क्वेर प्लस 166 66 टीक्स एक्स और ब्लस एड़ टीक है अब हम इसका दुबारा क्या करेंगे स्क्वेरिंग लेंगे क्योंकि हम इसका स्क्वेरिंग लेंगे या इससे पहले हम इस तरह करते हैं कि इसको टू कामल लेंगे टीक है इससे हम टू कामल लेंगे सो यह मैंने 2 common लिया सो 3x प्लस 28 28 is equal to यह अपनी जगा पर होगा 6x square प्लस 166 x प्लस 8 40 टेक है क्या करेंगे डिवाइड करेंगे इस तरह में डिवाइडिंग इसको भी 2 पर डिवाइड करेंगे इसको भी करेंगे और यह कर जाएगा और यह कर जाएगा ठीक है हमारे पास क्या होगा यह 3x प्लस 28 is equal to under the root 6x square plus 166 6x प्लस 840 अब अब दुबारा हम क्या करेंगे इसका स्क्वेरिंग लेंगे स्क्वेरिंग स्क्वेरिंग बोट साइड ठीक है मैं इस साइड पर कर लेता हूँ 3x यह इदर ही एक स्टिप कर लेता हूँ 3x प्लस 28 इसका भी स्क्वेर लेंगे और इस एकुल टू अंडर दे रूट 6x स्क्वेर प्लस 166x प्लस 840 इसका भी हम स्क्वेर लेंगे तो यह और यह कट जाएगा अगर आप इसको देख लेए तो यह हमारे पास फर्मूला बन जाता है a प्लस b हॉल स्क्वेर का ठीक है मैं इसको यहाँ पर कर लेता हूँ a प्लस b हॉल स्क्वेर का फर्मूला बन जाते है तो यह हमारे पास हो जाएगा 3x प्लस 28 x स्क्वेर इस एकुल टू तो यह हमने स्क्वेर इसक्वेर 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 प्लस 2ab तो यह हमारे पास हो जाएगा 3X का स्क्वेर जब हम लेंगे तो यह 9X हो जाएगा 9X स्क्वेर प्लस 6X square plus 166X प्लस 840 अब इसको इस तरफ शिफ्ट करेंगे ठीक है यह हो जाएगा 9X square प्लस 7 84 प्लस 168 माइनस 6X square स्वरी माइनस हो जाएगा माइनस 166 X माइनस 840 इसको अब रियर्रेंज करेंगे ठीक है 9X square यह इस तरफ आजाएगा माइनस 6X square हो जाएगा और इसको प्लस 7 84 प्लस 168 इससे हमारे पास आएगा 9X square माइनस 6X से हमारे पास आएगा 3X 3X square और प्लस प्लस 784 और प्लस 168 से हमारे पास आएगा प्लस 2X 2 प्लस 2X और इससे हमारे पास माइनस 56 इन दोन से हमारे पास माइनस 56 आएगा इस इकल टू 0 क्या करेंगे Sum and product करेंगे 3X square Sum and product माइनस को माइनस करेंगे इस 3 के साथ ठीक है मतलब 56 56 माइनस 56 माइनस 3 इस जो value हाएगे हम एस दो मिन्ट ओमर करेंगे कि माइनस भी करेंगे वह आजाएगे र्वाश माइनस करें हमारे पास यह आजाए तो इसे हमारे पास value है हम एक फारे इसको कर लाता हूँ mean minALLY 12 ded 12 E X x plus 14 x minus 56 is equal to 0 क्या करेंगी अब इससे हम कामन लेंगे 3 x कामने कामन लिया x simply हमने क्या किया 3 x से हम कामन लिया तो इज़र x रह गया और minus सो 3 4s are 12 और प्लस 14 हमने लिया कामन सो x minus 4 इदर बे रह गया ठीक है is equal to 0 यह हमारे पास हो जाएगा 3 x plus 14 आ जाएगा और कामा x minus 4 is equal to 0 यह 3 x is equal to minus 14 and यह हमारे पास कामा x is equal to यह plus 4 हो जाएगा एक तो हमारे पास x के वे लिए यह आ गई ठीक है और अब इसको dividing करेंगे dividing both side by 3 पर करेंगे जो 3 पर इसको भी करेंगे इसको भी करेंगे so यह 3 और यह 3 कट जाएगे ठीक है so यह हो जाएगा x is equal to minus 14 divided by 3 so यह हमारे पास का answer आ गया